कविता अपने माता पिता की बहुत लाडली थी तीन बड़े भाईयों की बहन थी, कोई भी चीज मांगने पर उसी वक्त सामने हाजर हो जाती, पूरे घर में रौप था उसका, पूरे परिवार और नौकरों पर राजकुमारी की तरह हुक्म चलाती थी कविता, स्कूल में भ बड़ी गाड़ी में आना जाना, हर दिन नया फैशन देखकर हर कोई उससे दोस्ती करना चाता था, थोड़े ही दिनों में उसके बहुत से दोस्त बन गए, पूरे कालेज में उसकी अपनी ही एक पहचान थी, इन दिनों उसके घर एक रिष्टा आया, खांदानी लोग थे और पापा की पुरानी जान पहचान थी उनके साथ, कविता के साथ कोई जबरदस्ती नहीं थी पर कविता ने फिर भी हां कर दी, कयों की वह अपने परिवार से बहुत प्यार करती थी वह जानती थी कि वह लोग उसका अच्छा ही सोचेंगे, लड़के का नाम राज था, राज काफी पढ़ा लिखा और समझदार लड़का था, ससुराल वाले भी बहुत अच्छे थे, ससुराल में कविता की जगा वैसी ही थी जैसी की माईके में, कोई भी कार्य कविता की सलाह के बिना नहीं होता था, सबकी लाडली बहु बन गई थी वह, फिर उसके घर एक ब भी सोचती की उसकी किसमत कितनी अच्छी है, उसका हर अपना उसे कितना प्यार करता है, चाहे जीवन में कैसा भी समय आए मेरे अपने हमेशा मेरे साथ हैं, मैं कभी अकेली नहीं हो सकती, कितनी खुश किसमत हूँ मैं, पर शायद कविता की खुशियों को उसकी अपनी ही नजर लग गई थी एक दिन वह माई के जाने की जिद्ध कर बैठी राज को बहुत काम था लेकिन वह फिर भी उसे ले गया रास्ते में उनकी गाड़ी अन्य गाड़ी से टक्रा गई कविता, राज और राहुल बहुत बुरी तरह से जख्मी हो गए काफी दिनों के इलाज के बाद राज और राहुल तो ठीक हो गए लेकिन कविता पूरी तरह ठीक ना हो सकी सर पर चोट लगने के कारण वह अपनी आंखों की रोशनी खो बैठी अब कविता की किस्मत जैसे उल्ते पाव चलने लगी मायके वाले कुछ दिनों तक उसे मिलने आते रहे फिर कभी कभार फोन ही करके पुछ लेते की अब कैसी हो धीरे धीरे ये सिलसिला भी कम हो गया ससुराल वालों की सहानुभूती भी कम होने लगी घर में किसी को पास बैठने के लिए कहती तो जवाब मिलता बहुत काम है अब तुम भी हाथ नहीं बंटा सकती राज भी चिड़चड़ा हो गया था बस राहूल ही था उसके साथ जिसके साथ हसते खेलते उसका वक्त बुजरता एक दिन कविता के हाथ से कुछ सामान गिर गया जिसकी वज़े से राहूल को हलकी सी चोट लग गई कविता के साथ ससुर ने राहूल को उससे अलग कर दिया कि कहीं उसके ना देखने की वज़े से बच्चे का कोई नुकसान ना हो जाए कविता अंदर से तूट चुकी थी एक दिन उसने सब के सामने माय के जाने की इच्छा रखी तो राज उसे तुरंट माय के छोड़ाया जैसे कि वह भी यही चाहता था लेकिन राहूल को उसके साथ नहीं भेजा गया कविता कभी राहूल से दूर नहीं रही थी कविता के घर पहुँचने पर सब लोग बहुत खुश हुए खाने में सब कुछ कविता की पसंद का ही बना था उसने अपने मम्मी पापा और भाई भावियों से दिल खोल कर बाते की उनके छोटे छोटे बच्चे भी बुआ के साथ घुल मिल गए थे रात को सोने के वक्त जब वह कपड़े बदलने लगी तो उसे पता चला कि उसका बैट तो बहुत भरा हुआ था वह सब समझ गई वह बहुत उदास हो गई कुछ दिनों तक तो सब ठीक रहा फिर जैसे सब बदलने लगा सब का व्यवहार बदल रहा था वह लोग जैसे ठक चुके थे उससे सब लोग घूमा फिरा कर कुछने लगे कि राज कब आ रहा है उसे ले जाने वह बहाना बना देती जबकि वह जानती थी कि उस घर में अब उसके लिए कोई जगा नहीं कविता से चलते वक्त कुछ ना कुछ नुकसान हो जाता थोड़ी बहुत तोकाटा की उसे सूनाई देती वह टाल देती एक दिन उसके हाथ से लग कर एक कींती फूलदान तूट गया छोटी भाभी ने बहुत हंगामा मचाया कविता के माता पिता रोज रोज के जहमेलों से तंग आ गए थे उन्होंने राज को खुद से फोन कर दिया राज कविता को अपने घर ले गया कविता को अपने परिवार वालों से ये उमीद ना थी जिस कविता के कहे बिना घर में एक पत्ता भी नहीं हिलता था, उस घर के लिए वहाँ अब बोज बन चुकी थी, राज के साथ ससुराल आते वक्त वहाँ बहुत खुश थी, अपने जिगर के टूकडे राहुल के पास, परंतु यहाँ खुशी भी कुछ पल की ही थी, सारा ब एक कावाली लता को उसकी जिम्मेदारी सौपी गई, जो उसके खाने पहने जैसी जरूरतों का ध्यान रखती, कविता ज्यादा तर चुप ही रहती, कभी कभी कावाली लता से थोड़ा बतिया लेती, उसके जरिये राहुल का पता चल जाता, सबकी लाडली बेटी और बन चुकी थी